मैं डॉक्टर आर पी सिंह आपका अपने YouTube channel doctor Raghav Ayurveda Shakti में स्वागत करता हूँ।
जीरा एक सुगंधित मसाला है जो कि गाजर और अजमोद के परिवार से संबंध रखता है। विदेशी व्यंजनों में खास तौर पर जीरा डाला जाता है। पूर्वी यूरोप और एशिया के खास व्यंजनों में जीरे का इस्तेमाल ज़रूर किया जाता है। भारत में जीरे के चावल की खूब पसंद किए जाते हैं और यहाँ पर हर प्रकार की घर की रसोई में जीरा ज़रूर मिलता है। चरपरे स्वाद की वजह से मोरक्को के स्थानीय व्यंजनों में जीरे का बहुत इस्तेमाल किया जाता है। ईरान में मिली व्यंजन पकाने की कुछ प्रा, प्राचीन किताबों में भी जीरे का उल्लेख किया गया है। हालांकि जीरे का इस्तेमाल सिर्फ खाना पकाने के लिए ही नहीं किया जाता है। स्वास्थ्यवर्धक एवं औषधीय गुणों के कारण पारंपरिक और आयुर्वेदिक औषधियों में भी जीरे का महत्वपूर्ण स्थान है। लंबे समय से विभिन्न संस्कृतियों के लोग गैलेक्टागोग यानी स्तनपान कराने वाली महिलाओं में दूध के स्राव से सुधार लाने के लिए और रोगाणुरोधी के रूप में जीरे का उपयोग करते आए हैं। कुछ इतिहासकारों के अनुसार प्राचीन मिस्र में जीरे को महत्वपूर्ण औषधीय मसाले के रूप में जाना जाता था। जीरे के आयुर्वेदिक उपयोग की पुष्टि के लिए अब कई शोध किए जा रहे हैं। यहाँ तक कि जीरे की बीजों को मोटापे और डायबिटीज़ के लक्षणों को कम करने में चिकित्सीय रूप से प्रभावी पाया गया है। ऐसे में जीरा न केवल खाने के स्वाद को बढ़ाता है, बल्कि सेहत को भी लाभ पहुंचाता है। जीरे का पौधा एक वार्षिक जड़ी बूटी है जो एक से डेढ़ फीट की ऊंचाई तक बढ़ सकता है। जीरे का मुलायम तना शाखों से बहुत ज़्यादा जुड़ा हुआ होता है। इसकी लंबी पत्तियां और सफ़ेद या लाल रंग के फूल छोटे फूल होते हैं जो कि जीरे की शाखाओं पर झुंड में खिलते हैं। जीरे के बीज आकार में लंबे लेकिन अंडाकार होते हैं और इनकी सतह पर लकीरें होती हैं। जीरा चावल भारत में एक आम पकवान है जो घी में जीरा के बीजों को भूनकर पानी में पकाया जाता है। चिकन या किसी भी सब्जी के साथ मिलाकर यह और भी स्वादिष्ट बन जाता है। दाल भारतीय व्यंजनों का मुख्य आहार माना जाता है। जीरा के बीजों का उपयोग दाल में तड़का लगाने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग चिकन और विशेष रूप से उत्तर भारत में तंदूरी व्यंजनों में भी किया जाता है। जीरे के बीजों को पानी के साथ उबालकर इसे चाय के रूप में भी पिया जा सकता है। जीरे का उपयोग सूप, सास और अचार को तैयार करने में भी किया जाता है। जीरा में आयरन की मात्रा अधिक होती है, जिसकी वजह से यह शरीर में रक्त के स्तर को बढ़ाता है और मासिक धर्म चक्र को स्वस्थ बनाने में मदद करता है। जीरे में मौजूद एंटीवायरल और जीवाणुरोधी गुणों की वजह से यह शरीर में कई तरह के संक्रमण रोकने से, संक्रमण होने से रोकता है। जीरे में हाइपोलिपिडेमिक गुण होते हैं जो वसा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है। अपने कोलेस्ट्रॉल स्तर को कम करने के लिए आप दही के साथ जीरा पाउडर को मिलाकर खा सकते हैं।
जीरा विटामिन सी में समृद्ध है और इसमें एंटी फंगल गुण होते हैं। सर्दी, जुकाम और अन्य श्वसन समस्याओं को ठीक करने में ये मदद करता है। कोलन और स्तन कैंसर के इलाज में जीरे का सेवन सहायक होता है। इसे थाइमोक्विनोन, डिथीमोक्विनोन, थाइमोहाइड्रोक्विनोन, थाइमोल मौजूद होते हैं, जो एंटी कैंसरजन एजेंट्स होते हैं। जीरे की तासीर गर्म होती है, परंतु इसका इस्तेमाल हर मौसम में किया जा सकता है। नियमित रूप से इसका सेवन करना आपके शरीर के लिए फायदेमंद और अधिक मात्रा में उपयोग शरीर में कई तरह की समस्या कर सकता है। जीरे में विटामिन सी होता है जो प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ाने का काम करता है। विटामिन सी उन लोगों के लिए फायदेमंद है जिनकी प्रतिरक्षा प्रणाली अधिक तनाव लेने के कारण कमजोर हो गई है। हमारे समाज में तनाव एक आम स्थिति बन गया है, पर विटामिन सी का नियमित सेवन करने से आप अपने शरीर को स्वस्थ और काबू में रख सकते हैं। विटामिन सी का सेवन आपके शरीर में हो रहे लो ब्लड प्रेशर, सूजन, स्ट्रोक्स, दिल के दौरे और कैंसर के खतरे को कम कर सकता है और त्वचा को स्वस्थ बनाता है। जीरे में विटामिन ई की उपस्थिति एंटीऑक्सीडेंट्स के रूप में काम करती है। विटामिन ई त्वचा की कोशिका की दीवारों को मजबूत करने में मदद करती है। ये त्वचा की नमी और लचीलेपन में सुधार करती है और प्राकृतिक एंटी एजिंग के रूप में भी काम करती है। अध्ययनों से पता चलता है कि विटामिन ई सूजन को कम करती है और त्वचा को युवा बनाने में मदद करती है। ये एंटीऑक्सीडेंट्स गुण सिगरेट के धुएं या सूजन की रोशनी और त्वचा के कैंसर से बचाव भी करते हैं। जीरे के एंटीफंगल और एंटीबैक्टीरियल गुण त्वचा के संक्रमणों को भी रोक सकते हैं और इनका इलाज कर सकते हैं। जीरे में थीमोक्विनोन होता है जो सूजन और अन्य ऐसे कारणों को कम करता है जो अस्थमा का कारण बनते हैं। यह ब्रोंकोडाइलेटर के रूप में भी कार्य करता है। जीरा एंटी कंजेस्टिव एजेंट्स के रूप में भी काम करता है और फेफड़ों, ब्रोंची और ट्रैकिया को साफ करने में मदद करता है। यह एक कीटाणुरोधक और कीटाणुशोधक के रूप में भी कार्य करता है। इसकी, इसलिए यह कंजेशन की शुरुआती स्थिति को रोकने में मदद कर सकता है। उदाहरण के लिए अस्थमा एक श्वसन रोग है जो फेफड़ों की सूजन और बलगम के उत्पादन का कारण बनता है, जिससे सांस लेने में तकलीफ होती है। यह प्रदूषण, मोटापे, संक्रमण, एलर्जी, व्यायाम, तनाव या हार्मोनल असंतुलन के कारण हो सकते हैं। जीरा का उपयोग अस्थमा के लिए एक प्राकृतिक उपचार है। जीरा भी वजन घटाने वाले आहार के रूप में उपयोग किया जाता है। क्लिनिकल प्रैक्टिस की कॉम्प्लीमेंट्री थेरेपी में प्रकाशित 2014 के एक अध्ययन में अधिक वजन और मोटापे से ग्रस्त महिलाओं के शरीर की संरचना और लिपिड प्रोफाइल पर जीरा पाउडर के सकारात्मक प्रभाव का उल्लेख किया गया है। यह शरीर में चर्बी एवं कोलेस्ट्रॉल को कम करने में अति सहायक है। इसके अलावा यह आपकी चयापचय क्रियाओं को उत्तेजित करता है और आपकी खाना खाने की इच्छा को कम करता है। जीरे को भून लें। इस भुने हुए जीरे को मिक्सी की मदद से पीसकर चूर्ण बना लें। इस चूर्ण का एक चम्मच रोजाना दही में मिलाकर रोज दो बार खाएं। इससे आपका वजन आसानी से कम हो जाएगा।
ब्लॉटिंग या फिर फूला हुआ पेट में गैस का भी एक कारण है। इससे आपको पेट में दर्द भी हो सकता है। आपको ब्लोटिंग की शिकायत कब्ज, अपच, रजोनिवृत्ति एवं सिंड्रोम्स, पीएमएस और इरिटेबल बॉवेल सिंड्रोम आईबीएस की वजह से हो सकती है। मध्य पूर्व जर्नल ऑफ डाइजेस्टिव डिजीज में प्रकाशित एक 2013 का अध्ययन का कहना है कि जीरा ब्लोटिंग सहित इरिटेबल बॉवेल सिंड्रोम सभी के लक्षणों में सुधार लाने में कारगर है। ब्लोटिंग की शिकायत को दूर करने के लिए एक कप पानी उबालने के लिए गैस पर चढ़ाएं। इसमें एक चुटकी पिसा हुआ जीरा, अदरक पाउडर और समुद्री नमक के साथ साथ आधा चम्मच सौंफ के बीज को डालें। पाँच मिनट के लिए इसे कम आंच पर उबलने दें। छानने के पश्चात इसे ठंडा होने और पी लें। ज़रूरत पड़ने पर यह प्रक्रिया दोहरा लें, लाभ मिलेगा। अपनी वायुनाशी गुण के वजह से जीरा उदरशूल में हो रहे दर्द का भी एक सफल उपचार है। बच्चों के उदरशूल में दर्द होना बहुत ही आम है और जीरा बच्चों को उदरशूल से हो रही पीड़ा को राहत दिला सकता है। उदरशूल दर्द से छुटकारा पाने के लिए एक कप में एक चम्मच जीरा डालें, एक कप में गर्म पानी डालें और इसे ढक दें। पंद्रह मिनट बाद इसे छान लें और इस घोल का एक दो चम्मच अपने बच्चों को पिलाएं, लाभ मिलेगा। शरीर में लौह की कमी एनीमिया का सबसे बड़ा कारण होता है। जीरा लौह का एक समृद्ध स्रोत होने के कारण एनीमिया को ठीक करने में सक्षम है। एक चम्मच जीरे का पाउडर आपके शरीर को चार मिलीग्राम आयरन से पोषित करता है। इसमें पाया जाने वाला आयरन रेड ब्लड सेल्स के उत्पादन को बढ़ाता है और थकावट जैसे एनीमिया के लक्षणों को भी कम करता है। यह आपकी उपापचय क्रियाओं में भी सुधार लाता है। आयरन की कमी को दूर करने के लिए एवं शरीर को एनीमिया से बचाने के लिए अपने दैनिक आहार में जीरा पाउडर को शामिल करें। इससे थकान, चिंता, संज्ञानात्मक दोष एवं पाचन विकार जैसे एनीमिया के लक्षणों से भी राहत मिलती है। जीरा कैल्शियम और आयरन से समृद्ध होता है। यह दोनों ही गर्भवती एवं स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए उत्तम है। यह स्तन के दूध के उत्पादन को उत्तेजित कर उसकी मात्रा को बढ़ाता है। इसके अलावा यह माओं को शिशु जन्म उपरांत खोई हुई ताकत और फुर्ती को वापस पाने में भी सहायक है। स्तन दूध को बढ़ाने के लिए एक चम्मच जीरा पाउडर एक गिलास गर्म दूध में मिलाएं। इसमें शहद की मिठास मिलाएं। कुछ हफ्तों के लिए इसका सेवन रोजाना रात को खाना खाने के बाद सोने से पहले करें, लाभ मिलेगा। जीरा आयुर्वेद में पेट दर्द, अपच, दस्त, पेट फूलना, मतली आदि पाचन संबंधी विकारों के उपचार के लिए एक बहुत ही मशहूर औषधि है। यह अग्नाशय एंजाइम जो पाचन क्रिया में समर्थक होते हैं उन्हें उत्तेजित करता है। यह पेट में हो रही अम्लता का भी एक सफल उपचार है। पाचन क्रिया को उत्तेजित करने के लिए एक गिलास पानी में एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर मिलाएं।
इसे दिन में एक या दो बार रोजाना पिएं। छाछ के साथ एक गिलास में एक बटे चार चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और काली मिर्च पाउडर डालें। आप इसे रोजाना एक बार पीकर भी पाचन क्रिया को प्रभावी बना सकते हैं। आयुर्वेद के अनुसार जीरे में बहुत अच्छे मधुमेह विरोधी गुण पाए जाते हैं। खाद्य विज्ञान और पोषण के इंटरनेशनल जर्नल में प्रकाशित 2005 के एक अध्ययन ने भी इस बात की पुष्टि की है कि जीरा हाइपोग्लाइसीमिया और ग्लूकोसूरिया में सहायक है। मधुमेह को नियंत्रित करने के लिए आठ चम्मच काला जीरा भून लें। इसके पश्चात भुने हुए जीरे को पीस कर चूर्ण बना लें। इस चूर्ण का आधा चम्मच पानी के साथ खा लें। कुछ महीनों के लिए ऐसा रोजाना दिन में दो बार करें। चूँकि जीरे का सेवन आपकी सर्जरी को प्रभावित कर सकता है, इसलिए जीरे का सेवन सर्जरी से दो सप्ताह पहले ही बंद कर देना चाहिए। ध्यान रखें। जीरे में निहित एंटीऑक्सीडेंट्स एवं एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण स्मरण शक्ति में सुधार करते हैं और साथ ही यह एकाग्रता के स्तर में भी सुधार लाते हैं। यह अल्जाइमर और उम्र के साथ आने वाली याददाश्त संबंधी विकारों का भी एक सफल उपचार है। इसमें विभिन्न प्रकार के विटामिन बी और विटामिन ई भी होते हैं जो नसों को उत्तेजित कर दिमाग के कार्यशीलता में तो सुधार लाते ही हैं। 2011 में फार्मास्यूटिकल बायोलॉजी में प्रकाशित एक अध्ययन के अनुसार जीरा का नियमित रूप से सेवन करने से स्मरण शक्ति में सुधार आता है और दिमाग पर पड़ रहा स्ट्रेस भी कम हो जाता है। रोजाना आधा चम्मच भुने हुए जीरे चबाकर खाएं और अपनी स्मरण शक्ति को उत्प्रेरित करें। जीरा आपके हड्डी के स्वास्थ्य के लिए भी अत्यंत फायदेमंद होता है। इसमें कैल्शियम, पोटेशियम और मैग्नीशियम जैसे खनिज निहित हैं जो हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए अनिवार्य माने जाते हैं। इसके अलावा इसमें विटामिन बी ट्वेल्व भी होता है जो हड्डियों के लिए स्वास्थ्यवर्धक है। इसमें एस्ट्रोजन के यौगिक भी होते हैं जो रजोनिवृत्ति उपरांत महिलाओं में ऑस्टियोपोरोसिस के खतरे को कम करती हैं। अपनी हड्डियों को स्वस्थ बनाए रखने के लिए, उनके घनत्व में सुधार लाने के लिए अपने दैनिक आहार में जीरे का इस्तेमाल करें। यदि आप अनिद्रा के शिकार हैं तो चिंता मत कीजिए, जीरे की मदद से आप इस विकार से आसानी से लड़ सकते हैं। जीरे में मेलाटोनिन होता है जो अनिद्रा से एवं अन्य सोने से संबंधित विकारों से लड़ने के लिए अनिवार्य माना जाता है। मेलाटोनिन एक ऐसा हार्मोन है जो आपको सोने में सहायता करता है। अनिद्रा को दूर भगाने के लिए एक केले को अच्छे से मसल लें और फिर उसमें एक चम्मच जीरा पाउडर मिला लें। इस मिश्रण को दैनिक रूप से सोने से पहले खाएं। अन्य विकल्प यह है कि आप रोज़ाना रात में जीरे से बनी हुई चाय पिएं। जीरे की चाय बनाने के लिए दो या तीन सेकेंड एक चम्मच जीरे पाउडर कम आंच पर पकाएं। इसके बाद इसमें एक कप पानी डालें और उसे उबाल लें। उबालने के पश्चात इसे पाँच मिनट तक ढक कर रखें और फिर छान कर पी लें।
जीरे के कुछ नुकसान भी हैं अत्यधिक मात्रा में लेने पर। जीरा एक ऐसा मसाला है जिसके बिना तो भारतीय व्यंजनों की कल्पना करना भी असंभव सा लगता है। सभी प्रकार के भारतीय व्यंजनों में स्पेशल स्वाद के कारण जीरा का उपयोग किया जाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि जीरे के कई प्रकार के दुष्प्रभाव भी हो सकते हैं। जीरे का अधिक सेवन पाचन संबंधी समस्या, हार्टबर्न एक कारण हो सकता है। जीरे के वातहर प्रभाव के कारण यह अत्यधिक डकार का कारण बन सकता है। जीरे से गर्भवती महिलाओं पर गर्भांतक प्रभाव पड़ सकता है। ज़्यादा में जीरे के सेवन से गर्भपात या समय से पहले डिलीवरी होने की आशंका बढ़ जाती है, इसलिए गर्भवती महिलाओं को जीरे के अधिक सेवन से बचना चाहिए। हमेशा अच्छी गुणवत्ता वाला जीरा ही खरीदें जो तर्जनी और अंगूठे के बीच निचोड़ने पर एक सुहानी एवं मिर्च सा महक फैलाती है। जीरे को एक हवाबंद डब्बे में ही रखें। पिसे हुए जीरे को हवा सील कंटेनरों में फ्रीज में स्टोर कर सकते हैं। इन बातों का ध्यान रखें। धन्यवाद।